सबाब बिगटन को असम्माइधानिक कदम को बिरुद्ध मा रहे का तिन राष्ट्य पाटियर को समिक तो बईठक भहे को थियो तियो बईठक मा आमरो यो असम्माइधानिक र प्रतिगामी कदम को बिरुद्ध समान धारना रहे संगर से कसरी गरने बंने बारे माँ नेपाली कांगरेस को केंडर re कमीटी को बय्ठक बोली देखीने ज़ा तुँँ बय्ठक संस्पन्य भाय से त्यों बभईठक को निडय अंशार आमि तपा अ फेरी बार्ता गरने जोँ बने रहार नेपाली कांगरेस को केंडरkom Kommitt आज़ इस्तोर गी छ यो 20 मा पनी 14 गते पसाड़ी आमीले नेपाली कांगरेश जन्ता समाजबादी पाठी चाहिं मुख्यत बार्ता गर्यों जन्ता समाजबादी पाठी मुल्भोत रुप मा तयार नहीं देखिन चा तर नेपाली कांगरेसले आपनो केंद्रे कमेटी को बहिठक ले निने नगरिशेको कारण ले गर दाखेरी समिक्त संगर्ष मा अईले पनी चाहिए निने बहिशेको मिस्ति अईले तेस्प्रकार को कुनेई संग का प्रकट गरना चाहननों किना वने शबय पाठी हरुले तपाहिए ले चर्चा गरनों भयको नेपाली कांगरेसले पाठी र जन्ता समाजबादी पाठी ले यो असम्माईधानी को अलोकतांत्री को बने र आपनो द्रिश्टी को प् अबाज उठाहिएको छा तेसेले आमी आशागरचों वहारले अईले सम्मा केंद्रे कमिटी बाठा ठोस न्यूने नगरी शेक्यो अवस्ता बहे पनी यो असम्माईधानी कोदम लाई असफल पार्ना प्रतिगमन लाई असफल पार्ना अभापनों तर्भाड कारिकम गरद आमरो कारेक्रम असम्माईधानी कोदम का विरुद्धा हो प्रतिगमनी कोदम का विरुद्धा हो त्यो इस्तिती सिर्जना गरने उत्पन गरने असम्माईधानी कोदम चालने सरकार को विरुद्धा केंद्री छो रो त्यो कोदम का विरुद्धा केंद्री छो पर आमी व् निर्वाचित सरकार ले नई असम्विदानी कदम चाले। निर्वाचित सरकार ले नई असम्विदानी कदम चाले। निर्वाचित सरकार ले नई असम्विदानी कदम चाले। निर्वाचित सरकार ले नई असम्विदानी कदम चाले नई असम्विदानी कदम चाले। झाले। झाल झाल